हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel way to right में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो CITS की सेकंड फ़ेज़ Counselling होगी उसमें सीटें बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, इस विषय पे हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे। और हाँ, अगर आप अभी तक हमारे Telegram group से नहीं जुड़े हैं तो उसको भी ज्वाइन कर ले, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ठीक है दोस्तों, अब सबसे पहले बात करते हैं क्या सीटें बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो मैं आपको बता दूं, जो Provisional Admission के बाद सीटें बचती है सिर्फ उन्हीं पर सेकंड फ़ेज़ Counselling होती है। ठीक है, सेकंड फ़ेज़ Counselling किस पे होती है? जो Provisional Admission के बाद जहाँ जिस nsti में जितनी सीटें बचती है उसी पे सेकंड फ़ेज़ Counselling होती है। लेकिन अब की बार दोस्तों आपने देखा होगा जो साउथ के nsti है वहाँ पर हंड्रेड सीटें थी या वन फिफ्टी सीटें थी, लेकिन वहाँ पर अभी तक पच्चीस ही दिखा रहा है, पच्चीस शो कर रहा है, पच्चीस पर Counselling हुई है फर्स्ट फेज में। तो जो साउथ के nsti है वहाँ पर सीटों की संख्या बढ़ने की संभावना रहेगी सेकंड फेज में। लेकिन जैसे नॉर्थ के nsti है, ठीक है, जहाँ पर पूरी सीटें दिखा रहा था, वहाँ पर जो Provisional Admission के बाद सीटें बचेगी सिर्फ उन्हीं पर Counselling होगी। और मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ, कुछ nsti नॉर्थ में ऐसे है जो फर्स्ट फेज Counselling में फुल हो जाते हैं, सेकंड फेज में आपको जीरो सीट शो करेगा। जैसे nsti Kanpur, nsti Dehradun और nsti Ludhiana में भी कुछ ट्रेडें ऐसी है वहाँ पर आपको सीटें जीरो देखने को मिलेगी। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको क्योंकि कुछ दोस्तों कमेंट आ रहा था कि मुझको nsti Hyderabad मिला है, क्या मैं जो Provisional Admission है उसमें पार्टिसिपेट करूं या ना करूं। वो फैसला उनको खुद लेना है कि वो क्या करे। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, थोड़ी संभावना उनकी ये रहती है कि जो ट्रांसफ़र राउंड होता है उसमें पॉसिबिलिटी होती है कि जैसे आप nsti Kanpur चाहते हो तो थोड़ी संभावना रहती है कि आपको कानपुर मिल जाए। ठीक है, तो ये आपको देखना है कि आपको कैसे क्या करना है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अगर आप अभी तक हमारे Telegram group से नहीं जुड़े तो उसको भी ज्वाइन कर ले। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।